Welcome students, welcome to GyanWisdom. आज से अब हम स्टार्ट करने वाले हैं AHSEC के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाला सीरीज़, जहां पे हम accountancy, business studies, finance, ALTE, English, हर एक सब्जेक्ट का जो है, अ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का वीडियो जो है चैप्टर वाइज करके या फिर पार्ट वाइज करके लाते रहेंगे। आप शुरू से लेकर एंड तक देखते रहना। और इन सभी सब्जेक्ट्स का बेसिकली अकाउंटेंसी, बिजनेस स्टडीज़ और फाइनेंस, इन तीनों का अगर आपको क्वेश्चन आंसर चाहिए, नोट्स चाहिए, जो मैं यहाँ पर भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा तो मैं इस फॉर्मेट में नहीं दे पाऊंगा क्योंकि यहाँ पे समझाने में और वीडियो एडिट में बहुत समय लगता है। तो हम, अ, लैपटॉप स्क्रीन रिकॉर्डिंग देंगे और, अ, आपको जितने भी सब्जेक्ट्स में आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूँ उन सभी का जो नोट्स है वो आपको मिल जाएगा। अ, WhatsApp नंबर यहाँ पे मिलेगा आपको, वहाँ से आप मैसेज कर आप WhatsApp, अ, नोट्स ले सकते हो। पर सब्जेक्ट रुपीज़ हंड्रेड का प्राइस रखा गया है। और इंग्लिश और ALTE वालों के लिए सिर्फ कोर्स अवेलेबल है, मतलब कि आप डायरेक्ट कोर्स अवेल कर सकते हो। अप टू 25% आपको डिस्काउंट मिल जाता है, ठीक है। जो उसका बेस प्राइस हमने स्टार्टिंग में रखा था उससे आपको 25% कम पे करके भी आप, अ, इंग्लिश हो या फिर, अ, ALTE हो, इन सभी का आप कोर्स ले सकते हो। और बाकी सभी का मैं आपको नोट्स अवेलेबल करा देता हूँ, ठीक है। सो अच्छी तरह से पढ़ना। चलो अब हम सीरीज स्टार्ट करते हैं। ओके, चलिए सो देखते हैं क्या क्या अपना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। स्टार्ट करते हैं अब ALTE का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अ, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हम सीरीज वाइज करेंगे और कुछ कुछ जो शॉर्ट क्वेश्चन होगा उसका आंसर आपको मिल जाएगा, और जो लॉन्ग क्वेश्चंस होंगे उसके मैं आपको सिर्फ अभी क्वेश्चन दे रहा हूँ। आंसर्स जो है इसके कोर्स के साथ हमने अवेल कराया है, मतलब आपको मिल जाएगा कोर्स अगर आप लेते हो तो। ALTE और इंग्लिश दोनों ही बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है अगर आप बोलो मार्क स्कोर करने के लिए, और ये आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस सभी को कॉमन भी मिलता है। सो इन दोनों को आप अच्छा से प्रिपेयर करोगे तो आपका लेटर आने का चांसेस जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, बेसिकली डिस्टिंक्शन आने का चांस बढ़ जाता है अगर आप अच्छे स्टूडेंट हो तो, है ना। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। और मैं आपको कुछ एक बात, अ, पहले बता देता हूँ। सो जो भी, जब भी मैं जो भी मतलब, अ, आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा उन सभी में जो मेरा जो नोट्स बनाया हुआ है उसके सारे क्वेश्चंस हमने लिए हैं, उसमें से कुछ एक क्वेश्चन है जो आप छोड़ भी सकते हो, बट, अ, <clears throat> मैं आपको दो तरीका दे सकता हूँ। आपके पास में दो, अ, मेथड होना चाहिए पढ़ने का, ठीक है। एक कैसा होना चाहिए कि या तो आप जो आपके बुक में 5 प्रोज दिए गए हैं, ठीक है, प्रोज आपके पास में 5 है और पोएम आपके पास में 6 है, ठीक है, पोएम कितना आपके पास में 6 है। या तो आप ये पूरा का पूरा 11 चैप्टर पढ़ लो, या फिर इस 5 प्रोज में से आप कोई 3 प्रोज पूरा अच्छा तरह से पढ़ लो, ठीक है, और यहाँ से कोई 3 पोएम या 4 पोएम, 3 से 4 पोएम आप अच्छा तरह कर लो। तो अगर आप ये 3 प्लस 3 या 3 प्लस 4, मतलब मोटा मोटी अगर आप 7 चैप्टर्स कर लेते हो, ठीक है, 7 चैप्टर्स, सो आपका जो टेक्सुअल पोर्शन है वो कवर हो जाएगा। उसके अलावा एस्से जो है, अ, जितने लोगों ने पेड कोर्स लिया है सभी को शायद मिल ही गया होगा। मोटा मोटी बुक का 15 एस्से प्लस मैंने 10 एस्से एक्स्ट्रा निकाल के दिया है, और प्लस कुछ एक topics मैं आपको एग्जाम से पहले आपको मैं सजेस्ट करूंगा जो आपको खुद से प्रिपेयर करना चाहिए या होमवर्क के तौर पे दिया जाएगा, बाद में चेक करके आपको मिलते रहेगा, ठीक है। सो मोटा मोटी 25 से 30 आपको एस्से देख लेना है, और एस्से जो है रटना नहीं है कोई भी, बस लिखना कैसे हो आपको सीखना है। हाँ, देन उसके बाद में आपके पास में ग्रामर है, तो ग्रामर तो हमने आ, शायद टैग क्वेश्चन एक है और सेंटेंस करेक्शन है, तो वो दोनों हमारा हो जाएगा और कोर्स के अंदर। टैग क्वेश्चन मैंने दे दिया है, सेंटेंस करेक्शन अब होगा, ठीक है। ये हो गया उन लोगों के लिए जिन लोगों ने पेड कोर्स लिया है। ओके, अब जो लोग अभी यूट्यूब पे डायरेक्ट देख रहे हैं उनके लिए बता देता हूँ, आपके लिए मेरा जो बेस्ट एडवाइस होगा, आप लोग मुझसे ALTE का नोट्स सिर्फ मत मांगने आना, क्योंकि ALTE का नोट्स हम दे नहीं सकते हैं because of some legal restrictions. Okay, so simply आप सात चैप्टर जो है कहीं से भी पढ़ लो, बस अच्छा तरह से पढ़ लेना तो आपका काम हो जाना है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं MARTYR'S CORNER से। सो, जैसे कि यहाँ पे आपको ट्रू फॉल्स है तो ये आपको जरूर देखना है, जितना भी ट्रू फॉल्स है, शॉर्ट क्वेश्चन जितना है, ठीक है। यहाँ पे जैसे मैंने आपको आंसर दिया ही हुआ है, यहाँ पर शॉर्ट क्वेश्चन का हमने नहीं हटाया है आंसर, तो ये सब आपको देखना ही है पूरा। ओके, उसके बाद में यहाँ से जो सी से है ना, यहाँ से मैंने आपको सिर्फ क्वेश्चंस रखा है, ये आपके टेक्सुअल है तो टेक्सुअल कहीं ना कहीं आपको सारा ही देखना होगा, टेक्सुअल में आप छोड़ नहीं सकते हो, ठीक है। तो सी हो गया जिसका चार क्वेश्चन एक एक मार्क वाला, ये आपका दो दो मार्क्स वाला क्वेश्चन रहेगा, ये हो गया। देन ये लॉन्ग क्वेश्चन है पाँच मार्क के लिए, तो ये हो गया। ये सब आपको देखना ही है, इसको आपको छोड़ना नहीं है, जो भी आपके बुक का क्वेश्चन है। हाँ, अब उसके बाद में मैं जो आपको एक्स्ट्रा जो क्वेश्चन देने वाला हूँ वो आप अब देखो, ठीक है। जैसे कि हु रोट MARTYR'S CORNER, कौन लिखा है, ठीक है ना, किस कलेक्शन में इसका नाम आया है, ठीक है, वेयर डज, ये कहाँ पे होता है, कहाँ का स्टोरी है, मेन पर्सन कौन है पूरे स्टोरी में, आर के नारायण कहाँ, उनका जन्म कब हुआ था, कब कब हुआ था, कहाँ हुआ था। बेसिकली पोएट या ऑथर के बारे में जो है आपके एग्जाम में आ, उनके एड्रेस वेड्रेस तो बहुत कम ही पूछता है, ALTE में मैं भी कहीं पूछ भी ले, बट ना के बराबर चांस रहता है। नॉर्मली उनका जो किया हुआ अच्छा काम है, मतलब उनका जो वर्क्स है, पोएम हो, पोएट्री हो, या किस स्टोरी से स्टोरी लिया, किस बुक से स्टोरी लिया गया, ये सब आपसे पूछ लेता है एग्जाम में, ठीक है। इसके अलावा Recently देखा गया है वर्ड मीनिंग्स, तो वर्ड मीनिंग भी आपसे पूछ लेता है एक दो नंबर का कि इस वर्ड का मतलब क्या है, ठीक है। Which fictional place R K Narayan किस फिक्शनल प्लेस के बारे में ज़्यादातर लिखते हैं, ठीक है। देन उसके बाद में आ, उनका जन्म कहाँ हुआ था, ये क्वेश्चन दो बार आ गया है। हाँ, वेन वाज है, यहाँ पर वेयर वाज है, ओके, दोनों अलग अलग है। देन MARTYR'S CORNER में आ, रामा क्या का क्या क्या सेल करते रहता है इस स्टोरी के अंदर में, हाँ। देन कितना प्रॉफिट उसका बनता है, तो इस तरह से आप देख सकते हो। ये आपको बहुत सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे, ठीक है। और मैंने मोटा मोटी तीस चालीस क्वेश्चन ऐसे शॉर्ट शॉर्ट निकाल निकाल के रख दिया है, ठीक है। जो आप स्क्रीनशॉट ले लो आराम से, घर में बैठ के पढ़ते रहना, हाँ, समझते रहना, ओके। देन उसके बाद में अपना क्या आता है, अपना आता है लॉन्ग क्वेश्चन। लॉन्ग क्वेश्चन में क्या है अपना, जैसे कि how does Rama stall moving affect, long term business में उसका क्या मूविंग इफेक्ट था, या फिर why did Rama lose his customers gradually, कैसे कैसे उसका लॉस हुआ। देखो अब ये वाला क्वेश्चन जो है देख के लगेगा कि कहाँ से लिया गया है, आपके बुक से है भी या नहीं पता नहीं चलता है, बट ये वाला क्वेश्चन से क्लियर हो जाता है, दोनों का आंसर मोटा मोटी सेम ही होने वाला है, ठीक है। जब उसका जब जगह चेंज हो जाता है तो क्या होता है, रामा को धीरे धीरे कस्टमर, क्योंकि वो मेन मार्केट से उसका जगह जो है चेंज हो जाता है ना। Then how did Rama's wife, कैसे रामा का वाइफ कैसे हेल्प करती है उसका, रामा का फ्रेंडशिप कैसा था बूट पॉलिश बॉय के बारे में, या फिर जो छोटे जो गरीब लोग हैं उनके बारे में रामा का नजरिया क्या था, वो सब, ठीक है। How did Rama change, कैसे इफेक्ट किया, ठीक है। इसका आंसर मोटा मोटी और इसका आंसर मोटा मोटी सेम ही आपको मिलेगा। What was Rama's initial reaction, जब ये जब होने वाला तो रामा का रिएक्शन कैसा था, ठीक है। देन एक्सप्रेस योर व्यूज। अच्छा, कई बार क्या है ना, ये सारे क्वेश्चन जो है डायरेक्ट आपके बुक से नहीं लिए गए, मतलब आपके स्टोरी से ही है, बट दूसरे बोर्ड में भी ये सब क्वेश्चंस थे, तो वहाँ से हमने ये सब उठाया हुआ है और हमने उसका आंसर अपने नोट्स में इंक्लूड कर दिया है, ठीक है। क्योंकि मैं भी अगर AHSEC का मन किया कहीं और से भी क्वेश्चन उठाने का, हालांकि जब पहला बार बुक आता है तो चांस होता है आपके बुक का क्वेश्चन आंसर ही दे डायरेक्ट, बट हम गारंटी नहीं दे सकते हैं, इसलिए आपको तीन प्रोज और तीन पोएम जो मैंने आपको बताया ना, वो तो आपको अच्छा से पूरा करना है। और मैंने मोटा मोटी सारा ही आंसर दे दिया है, तो अब देखना ये है कि एग्जाम में जब क्वेश्चन आता है तो हमारा जो दिया हुआ क्वेश्चन है उससे बाहर का भी कुछ आ जाता है या लगभग लगभग उसी के आसपास का आता है, वो हमें खुद चेक करना होगा, बट मैंने अपने तरफ से पूरा दे दिया आपको नोट्स, ठीक है। इसके अलावा express your views on the story of Martyrs Corner. अब देखो ये जो आंसर है और आप यहाँ पर देखोगे जो बुक का क्वेश्चन है, ठीक है, यहाँ पे कहता है describe in detail how Rama business was finished, ठीक है, या फिर आ, कैसे typical Indian way of life के बारे में लिखते हैं आर के नारायण। तो ये दो जो क्वेश्चन है ये लॉन्ग क्वेश्चन है, और इसका जो यहाँ पे जो लॉन्ग क्वेश्चन आपको मिलेगा वो मोटा मोटी उसी के आसपास का मिलेगा ना, कि मार्टियर्स कॉर्नर के बारे में आपका क्या व्यू है, तो आप पहले क्वेश्चन से मिलता जुलता आंसर दे सकते हो। What type of dreams, Rama का क्या क्या ड्रीम था अबाउट द फूड इंस्पेक्टर, कैसा कैसा वो सपना देखता है, ये सब क्वेश्चन आपको आपके बुक में नहीं रखा हुआ है, बट आपके एग्जाम में पूछ सकता है, ठीक है। Then describe the Martyrs Corner story Martyrs Corner deals with the rise and fall of Rama's fortune, discuss करो कि यहाँ पे भी अगेन आप पहला वाला जो क्वेश्चन था उसी से मिलता जुलता आंसर दे सकते हो, कैसे रामा के लाइफ में स्टार्टिंग में दिखाया गया स्टोरी में कि कितना अच्छा रामा जो है राइज करते रहता है अपने लाइफ में, आगे बढ़ते रहता है, और जब जो उसका दुकान का जब रीलोकेशन हो जाता है तब क्या होता है, उसका फॉर्चून उसका खत्म हो जाता है, मतलब वो अनफॉर्चुनेट बनने लगता है ना, बैड लक उसका आ जाता है। देन रामा का कैरेक्टर के बारे में बताओ यहाँ पर, आगे में भी आपको पहला क्वेश्चन वही पूछा था कि रामा के बारे में बताना है यहाँ पे, है ना, यहाँ पे भी रामा के बारे में बताना है, तो आप आराम से जो लिख सकते हो, ठीक है। तो ये सब मिला जुला आंसर होता है, मतलब कोई भी लॉन्ग क्वेश्चन आए आप आराम से मिला जुला के आंसर दे सकते हो, ठीक है। सो ये अपना रहा फर्स्ट चैप्टर के बारे में, और धीरे धीरे करके मैं आपको डालते रहूँगा क्लासेस, और आप जो है वीडियो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भी होगा आप नोट करते रहना। आपको देख कैसा लगेगा कि सर आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहे हो तो सारा क्वेश्चन आप दे रहे हो, बट मैं कहूँगा कि कम से कम तीन चैप्टर आपको बढ़िया से रटना है, तो इसलिए मतलब तीन चैप्टर प्रोज का तीन पोएम का, तो इसलिए जितना भी मिल रहा है पूरा रट जाओ, ठीक है। और उसके अलावा जो है आप अगर आपका ऐसा प्रोज कंप्लीट हो जाता है, आप अगर ऐसा कंप्लीट कर लेते हो कि आपका तीन प्रोज हो रखा है, ठीक है, चार पोएम हो रखा है, हाँ, उसके बाद में अब आप क्या कर सकते हो, आप सिंपली आप जितना भी बचा हुआ चैप्टर है आप सिर्फ टेक्सुअल देख लो, ठीक है, बाद बाकी आप टेक्सुअल देखो, लेकिन तीन को ऐसा रटो कि इससे आने वाला कोई भी क्वेश्चन छूटे ना, क्योंकि अगर एग्जामिनर ने अपने पैटर्न को भी चेंज किया तो भी आपको हेल्प मिलना चाहिए, हाँ। और एटलीस्ट अगर आप 90% क्वेश्चन अगर आप टेक्सुअल सॉल्व कर पाओगे 90% भी, तो आपका लेटर आने का चांस बना रहता है, ठीक है। बचा हुआ चीज़ ग्रामर और ऐसे राइटिंग वगैरह देख लेगा। ओके, सो आज के लिए इतने रहते हैं, बाय बाय। वीडियो कैसा लगा जरूर बताना, नीचे कमेंट करना, एंड थैंक यू। और uh, Best of luck. और अगर कोर्स चाहिए इंग्लिश का ALTE का तो आप जल्दी से WhatsApp करो, ठीक है। कोर्स एकदम 25% डिस्काउंट पे डायरेक्ट आपको भी आपको मिल रहा है, ठीक है। बाईस सौ तेईस सौ का कोर्स था वो, लेकिन अब घट के एकदम आपको सत्रह सोलह सौ में मिल जाएगा, तो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा। और वहाँ पे इंग्लिश ग्रामर हो गया या जो टेक्सुअल क्वेश्चन आंसर्स है, देन उसके अलावा जो आपका टेक्सुअल एक्सप्लेनेशन हो गया, हम्म, सारा चीज़ डिस्कस किया गया, तो आप बढ़िया से पूरा तैयारी कर सकते हो। ओके, लास्ट तक आपको रिकॉर्ड पता होगा, हमारे इंग्लिश और ALTE में मेरे जितने भी मतलब स्टूडेंट थे, अच्छा बढ़िया बढ़िया मतलब मार्क्स आया था ना, एक स्टूडेंट ने तो 98% तक उठा दिया था शायद, ठीक है। चलिए आ, तो मिलते हैं अगले क्लास में। Thank you and best of luck.